हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्केट की करंट सिचुएशन के बारे में बात करेंगे। और इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि आज मार्केट का क्या होगा, आज bitcoin के लेवल्स ऊपर जाएंगे या नीचे आएंगे, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि आज रात को जो है fomc की मीटिंग जो होने वाली है, जो डिसीजन है इंटरेस्ट रेट का, वो आने वाला है ना। 11:30 के ऊपर जो है रात को ये डिसीजन आएगा। और जैसे ही जो भी डिसीजन आएगा सबसे पहले कहाँ मिलेगा, हर बार की तरह हमारे Telegram Channel पे। तो अगर आपने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो डिसीजन है ये मार्केट के लिए आज बहुत ज़रूरी है। ये जो डिसीजन है यही यही यहाँ पे फाइनल करेगा कि जो मार्च मंथ की क्लोजिंग है वो bitcoin 30-32 पे देगा या फिर थोड़ी सी सिचुएशन नीचे आएगी, उसके बाद हमको जो है bitcoin देर सवेर ऊपर जाता दिखेगा। ये सब डिपेंड करता है आज की डिसीजन के ऊपर, है ना, क्या डिसीजन आने वाला है। अभी bitcoin की जो सिचुएशन है आप देखो, 28,200 पे जो है bitcoin ट्रेड कर रहा है, 28,200 डॉलर्स पे। और इथीरियम की बात करता हूँ, 1800 डॉलर से नीचे चल रहा है थोड़ा सा, 1840 तक के हाई लगा रखे हैं इथीरियम ने, ठीक है। अगर एक बुलिश वेव आई यहाँ पे fomc के डिसीजन के बाद, तो एक चीज समझ लो, वो नज़ारे बहुत अच्छे हो सकते हैं। 30-32 की रेंज, 30-31 की जो रेंज है bitcoin हिट कर सकता है। और इसके साथ साथ जो इथीरियम के लेवल हमको देखने को मिल सकते हैं वो $2000 के देखने को मिल सकते हैं। लेकिन सब चीज़ें वही बात है ना, डिपेंड करता है fomc डिसीजन के ऊपर। और बात करेंगे कितना डिसीजन आएगा, कितना नंबर आएगा, तो मार्केट के क्या लेवल हमको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अभी ये है मार्केट की करंट सिचुएशन। bitcoin टिका हुआ है 28,200 के ऊपर, 27-28 bitcoin आपको पता है पिछले एक दो दिन से कर रहा है, जब से fomc की मीटिंग का टाइम नज़दीक आ रहा है तब से फ्लक्चुएशन देखने को मिले हैं। ऑलरेडी 27,300 के लो भी लगा के आए हैं हम, है ना, bitcoin 27,300 के लो भी लगा के आया है और अभी 28,000 पे टिकने की कोशिश है। और bitcoin टिका रहेगा, ठीक है, 27,800 900 पे भी आ सकता है, लेकिन वेट bitcoin भी कर रहा है किस चीज़ का, fomc के डिसीजन का। तो fomc के डिसीजन से पहले वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी, थोड़ा अलर्ट रहिएगा। जितने भी ट्रेडर्स हैं, आप ट्रेड कर रहे हैं तो अलर्ट मोड में रहिएगा, क्योंकि डिसीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको पता है लास्ट अभी जो सीपीआई डेटा आया था वन वीक पहले 14 मार्च को, हमने तब भी डिस्कस किया था कि bitcoin का क्या हाल रह सकता है, और एग्जैक्ट bitcoin ने वही किया था, वही सीपीआई डेटा कम आया और उसके बाद bitcoin ने उसी दिन 26,000 डॉलर हिट कर लिया था। मतलब दो कैंडल्स ग्रीन बनी और 26,000 के लेवल हमने हिट कर लिए थे, है ना।
क्यों? क्योंकि सिक्स परसेंट आया था सीपीआई डेटा। अब देखो पांच महीने से क्या हो रहा है, सीपीआई डेटा कम आ रहा है, इन्फ्लेशन कम है, तो इन्फ्लेशन कम है तो इंटरेस्ट रेट को हाइक करने का कोई यहाँ पे रीजन बनता नहीं है। अब फेड के ऊपर प्रेशर एक सिर्फ यहाँ पे सीपीआई डेटा का नहीं है, चलो सीपीआई डेटा नेगेटिव आ रहा है बहुत अच्छी बात है, लेकिन फेड के ऊपर इस टाइम पे जो प्रेशर है, फेडरल रिजर्व के ऊपर जो प्रेशर है, जो जेरोम पॉवेल हैं उनके ऊपर जो प्रेशर है वो है बैंकिंग क्राइसिस का। जो यूएस के अंदर बैंकिंग क्राइसिस चल रहा है उसको ध्यान में अगर हम देखें, उसको ध्यान में रखें, तो इस बार डिसीजन ये भी आ सकता है कि कोई इंटरेस्ट रेट हाइक हो ही ना, मतलब जीरो BPS देखने को मिले। और अगर जीरो BPS देखने को मिला, देखो चांसेस हैं कि जीरो BPS देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक तरफ बैंक्स डूब रहे हैं यूएस के, आप बैंकिंग स्टॉक्स उठा के देख लीजिए, फर्स्ट रिपब्लिक बैंक का आप स्टॉक उठा के देखिए, इतना जबरदस्त क्रैश हुआ है, है ना। हमने चार्ट भी शेयर किया था अपने Telegram Channel पे। तो बैंक्स डूब भी रहे हैं, बैंक्स का अच्छा खासा क्राइसिस भी चल रहा है और बैंक्स के शेयर भी डूब रहे हैं अच्छे खासे। ऐसे में कोई चांस यहाँ पे नहीं बनता कि कोई फेड का इंटरेस्ट रेट हाइक देखने को मिले, वो भी इतना मैसिव वाला। अब तीन ऑप्शन है इंटरेस्ट रेट के, है ना। एक तो है टॉप का 50 BPS, 50 BPS जिसके चांसेस बहुत कम है, बहुत कम मीन्स 10% चांसेस लगा के चलिए कि 50% देखने को मिले, है ना। वो भी मेरे मुझे बहुत कम लग रहा है कि 50 BPS देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि अगर वो देखने को मिला तो मार्केट डंप हो सकती है थोड़ी बहुत, है ना। और 50 BPS के चांसेस बहुत कम लग रहे हैं। ऐसे टाइम में 50 BPS बिल्कुल भी फेड इंक्रीज नहीं कर सकता, जहां खुद बैंकिंग का एक क्राइसिस चल रहा है यूएस के अंदर। दूसरा ऑप्शन है 25 BPS का। 25 BPS आया था पिछली बार 1 फरवरी को, जब 31 जनवरी और 1 फरवरी की जो मीटिंग हुई थी उसके अंदर 25 BPS आया था। रात को डिसीजन हमने तब भी शेयर किया था, तब भी बहुत अच्छा bitcoin पंप हुआ था, है ना। bitcoin ने देर सवेर अच्छी खासी ग्रीन कैंडल्स हमको दिखाई। उसके बाद क्योंकि डिसीजन कम आया था काफ़ी टाइम के बाद, जो 75 50 BPS बढ़ रहे थे 2022 तक, वो 25 BPS तक नंबर आ गया। लेकिन इस बार सिचुएशन बिल्कुल उलट है और इस बार सिचुएशन bitcoin के लिए बहुत खास है, मतलब हमारे फेवर में ज़्यादा है। और हमारे फेवर में देखो सबसे ज़्यादा चांसेस क्या है, देखो सबसे ज़्यादा चांसेस हैं यहाँ पे 25 BPS आने के, ठीक है। और उससे भी अगर हम बात कर लें 10% चांसेस आप लेके चलिए 50 BPS अगर आया तो मार्केट डंप होगी, और वो आने के चांसेस वैसे तो बहुत कम है। अगर 25 BPS आया तो मार्केट न्यूट्रल में रहेगा, यानी 27-28 हज़ार की जो रेंज है वो चल सकती है। हो सकता है 27,500 300 पे लेवल आ जाए bitcoin के, ज़्यादा कोई बड़ा डंप देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर जीरो BPS आया तो bitcoin फ्लाई करने वाला है, स्काई रॉकेट होने वाला है, और वो लेवल 29 को भी क्रॉस कर सकते हैं और 30 तक भी जा सकते हैं, है ना। तो इन तीन में से जो सबसे ज़्यादा अगर हमारी माने सबसे ज़्यादा जो ऑप्शन इस टाइम पे दिख रहा है, मुझे लगता है 25 BPS इंक्रीज करने का भी कोई रीज़न नहीं है फेड के पास, लेकिन अगर 25 BPS भी आया तो मामला न्यूट्रल वाला रहेगा मार्केट में, ठीक है। अगर 25 BPS भी नहीं आता और इस बार इंटरेस्ट रेट 0 BPS का नंबर आता है तो फिर आज bitcoin की आप एक और जो है उड़ान देखने वाले हैं रात को, ठीक है। तो सबसे पहले वेट करेंगे fomc के डिसीजन का। कोई भी ट्रेड ले रहे हैं बहुत रिस्की है, वॉलेटिलिटी रहेगी और ज़रूरी नहीं है ज़ीरो BPS आए, ठीक है। अगर आया तो बहुत अच्छी बात है, मार्केट फ्लाई कर सकता है, ठीक है। अगर 25 BPS आया तो न्यूट्रल, और 50 BPS आने के चांसेस वैसे ही बहुत कम है, ठीक है। तो I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे क्या कुछ हो रहा है मार्केट में और क्या कुछ होने वाला है आज रात को। सारी अपडेट टेलीग्राम पे मिलेंगी, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन जरूर कर लेना। और वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।